अगर कोई व्यक्ति एक साल में 5 लाख कमाता है तो वह एक महीने में कितना कमाएगा? और दूसरा क्वेश्चन है, अगर कोई व्यक्ति एक महीने में दस हजार रुपये कमाता है तो एक दिन में कितना कमाता है? तो आइए दोस्तों हम ये दोनों ही क्वेश्चंस करते हैं, क्योंकि इसमें हम आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम मजदूरी का हिसाब करना सीखेंगे कि अगर हम साल में कमाते हैं तो हम एक महीने का कैसे निकाल सकते हैं, या फिर अगर एक महीने में कमाते हैं तो एक दिन का हम कैसे निकाल सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है डाटा, वो हम लिख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है एक साल में जो इनकम है वो कितना है, एक साल में इनकम है 5 लाख रुपए। तो लाख लिखने के लिए हम पीछे 5 जीरो बढ़ा देंगे 5 बार, ठीक है। तो ये हो गए 5 लाख रुपए। ये डाटा फ्रेंड्स हमें दिया हुआ है। अब देखिए हमें पूछा क्या गया है, हमें पूछा गया है कि एक महीने में, हमें पूछा गया है एक महीना में ये जो है कितने रुपए पड़ेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो साल दिया हुआ है लेकिन हमें महीना निकालना है, तो हमें इस साल को महीना में बदलना पड़ेगा। और हम जानते हैं कि एक साल में होंगे कितने महीना फ्रेंड्स, 12 महीना। जब 12 महीना हो जाता है जनवरी से लेकर दिसंबर तक, तो 12 महीना हो जाता है, तो हम कहते हैं एक साल ख़त्म हो गया, पूरा हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए एक साल में पचास हज़ार रुपये उसको मिल रहे हैं, मतलब कि अगर हम इसको महीने में लिखना चाहें तो हम इसी साल को हम लिख सकते हैं 12 महीना में उसे मिलते हैं कितने, 5 लाख रुपए। कितने मिलते हैं, 5 लाख रुपए। अब यहाँ पर देखिए हमें एक महीना का चाहिए, तो देखिए यहाँ पर 12 महीना का इकट्ठा है, तो एक महीना फ्रेंड्स लाने के लिए हमें इसको डिवाइड करना पड़ेगा 12 से। तो हम इधर भी 12 से डिवाइड करेंगे और इधर भी 12 से डिवाइड करेंगे। तो आप ऐसे समझ के चलिए कि अगर आपको साल से महीने का इनकम आपको निकालना है तो आप ये कन्वर्जन, ये आप ध्यान कीजिए कि एक साल में 12 महीने होते हैं और आपको 12 से डिवाइड करना है, ठीक है। तो हम जैसे ही 12 से डिवाइड करेंगे आप देख सकते हैं कितना आ रहा है। ये यहाँ पर आ रहा है इकतालीस हज़ार छः सौ छाछठ दशमलव छः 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 छः, ढेर सारे आ रहे हैं फ्रेंड्स। तो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर फ्रेंड्स हम दशमलव के सिर्फ दो अंक तक लेते हैं अगर रुपए पैसे वाली बात होती है तो। तो यहाँ पर ये हो जाएंगे इकतालीस हज़ार छः सौ छाछठ रुपये छाछठ पैसे, ठीक है। तो इस तरह से अगर साल का इनकम हमें पता है और महीने का हमें निकालना है तो आपको ध्यान रखना होगा कि आपको बारह से डिवाइड करना है, ठीक है। अब यहाँ एक दूसरे टाइप का क्वेश्चन है, इसको हम लोग देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति एक महीने में दस हज़ार रुपये कमाता है, तो चलिए इसको भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं। एक महीना में वो व्यक्ति कितना कमा रहा है? एक महीना में वो व्यक्ति कमा रहा है दस हज़ार रुपये। कितना कमा रहा है? दस हज़ार रुपये। और हमें पूछा क्या गया है? एक दिन का। क्या पूछा गया है? एक दिन में कितना कमाएगा। तो हमें निकालना है कि वो व्यक्ति एक दिन में कितना कमाएगा। तो एक दिन में कितना कमाएगा ये हमको निकालना है, ठीक है। तो देखिए सेम यही प्रोसेस है, आप समझिए और सोचिए कि जब साल का दिया हुआ था और महीने का पूछ रहा था, तो चूंकि एक साल में बारह महीने होते हैं तो हम लोगों ने बारह से यहाँ पर डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर महीना दिया है और हमें पूछा जा रहा है दिन का, ठीक है। तो आप सोचिए एक महीना में कितने दिन होते हैं, तो आप देखेंगे कि एक महीना में इकतीस दिन भी होते हैं, तीस दिन भी होते हैं, उनतीस दिन भी फरवरी महीने में होते हैं और कभी-कभी तो अट्ठाईस ही हो जाते हैं। लेकिन कैलकुलेशन में फ्रेंड्स हम तीस दिन को ही मानकर चलते हैं। वैसे किसी विशेष अगर महीने के लिए अगर आप बात कर रहे हैं तो उसमें जितने दिन हैं आप उतने दिन से डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली तौर पे औसत रूप से तीस को ही लिया जाता है कैलकुलेशंस में महीने के लिए। तो यहाँ पर हम तीस दिन ही मानकर चलते हैं। तो अब देखिए एक महीना में दस हज़ार रुपये कमा रहा है, मतलब कि तीस दिन में दस हज़ार रुपये कमा रहा है। क्यों? क्योंकि एक महीना में तीस दिन होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पर देखिए बारह महीना था, एक महीना का निकालना था, तो हम लोगों ने यहाँ पर इसको बारह भाग कर दिया था। तो ऐसे ही मैं आपसे यहाँ पूछ रहा हूँ कि यहाँ पर तीस दिन है और हमें एक दिन का चाहिए, तो यहाँ हम आप बताइए सोचकर कि कितने से डिवाइड करेंगे। तो आप, जी हाँ, आपके मन में सही ख्याल आ रहा है, हम दोनों तरफ तीस से डिवाइड करेंगे। किससे डिवाइड करेंगे? तीस से। तो जब तीस से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर ये कट कर आ जाएंगे एक दिन, और यहाँ पर जो वैल्यू आएगी आप कैलकुलेटर में देख सकते हैं, दस हज़ार में तीस का हमें क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा।
ठीक है, क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। क्योंकि ये जो बटा लगाता होता है फ्रेंड्स, इसको अगर हम कैलकुलेटर एंट्री करते हैं तो हम डिवाइड में चेंज करके करते हैं। तो जब हम दस हज़ार में तीस का डिवाइड करेंगे तो आप देख सकते हैं कितना आंसर आ रहा है। ये आ रहा है तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन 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 तीन, ढेर सारे आ रहे हैं। तो आप यहाँ पर अब समझ गए होंगे कि आपको दशमलव के सिर्फ दो अंक तक ही लेना है, मतलब कि ये हो जाएंगे तीन सौ तैंतीस रुपये तैंतीस पैसे, क्योंकि रुपए पैसे में हम सिर्फ दशमलव के दो अंक तक ही लेते हैं। तो हमारा राइट आंसर होगा तीन सौ तैंतीस रुपये तैंतीस पैसे। इस तरह से हमारा दोनों क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है।